हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सर्टेन Material में। और यहाँ पर देखिए आज हम बात करेंगे Polytechnic 6th Semester से रिलेटेड सभी डाउट्स को यहाँ पर क्लियर करेंगे। जितने भी यहाँ पर देखिए जो भी सिलेबस है इसको एकदम देखिए डिस्क्राइब करेंगे, ठीक है। देखिए 6th Semester में अगर हम बात करें तो टोटल कितने subject आपको स्टडी करने हैं, ठीक है। Total नंबर ऑफ subject आपको कित-, कितने हैं इसको हम डिस्कस करेंगे और इसमें से किन का Theory Exam कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। मतलब जो Theory Exam है वो कंडक्ट होगा किस, आ, कितने subject का, और देखिए प्रैक्टिकल किस किस subject का होगा, आ, तो इसको भी डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर देखिए जो Sessional Marks हैं, Sessional Marks कितने आ, नंबर का होगा, ठीक, कितने मार्क्स का होगा, और पूरी जानकारी एकदम with डिटेल्स एकदम सारा कुछ आपको यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए ये टेबल जो है इसके थ्रू ये सारा कुछ आपको डिस्कस कर देंगे, ठीक है। और जितना भी सिलेबस है आपको आ, वन बाई वन करके आपको प्रोवाइड हो जाएगा। तो जो स्टूडेंट्स नए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस, जितना भी प्रोवाइड किया जाए आपको वो आपको पहुंच जाए, ठीक है, नोटिफाई हो जाए। तो देखिए इस, इससे पहले एक चीज़ और बताते हैं सभी स्टूडेंट्स को, जो स्टूडेंट्स क्या है भविष्य का J.E चैनल पर नहीं ज्वाइन है, जाकर वहाँ पर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर क्या है आ, सेकेंड सेमेस्टर एंड फोर्थ सेमेस्टर के देखिए पूरा का पूरा वहाँ पर आ, जितना भी Material है प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है। वहाँ पर आपको सारा कुछ syllabus PDF as a PDF form आपको वहाँ पर प्रोवाइड हो जाएगा। तो अब चलते हैं यहाँ पर आज के सेशन पर और इसको देखेंगे। यहाँ पर देखिए तो फाइनली यहाँ पर देखिए आ गए हैं इस टेबल पर, और जो 6th Semester के यहाँ पर देखिए जो 6th Semester का पूरा का पूरा एनालिसिस यहाँ पर करेंगे कि कौन से, अ, कितने subject है इसमें टोटल और किसका प्रैक्टिकल होगा, किसका Theory Exam होगा, सारा कुछ एकदम डिस्कस करेंगे, कितने, अ, घंटे का एग्जाम होता है। तो यहाँ पर देखिए एक तरफ आपको subject मिल जाएगा और आपका स्टडी स्कीम जो है ये पीरियड्स, अ, वीक्स मिल जाएंगे, ठीक है, वीक्स में क्रेडिट्स, क्रेडिट्स मिल जाएगा और मार्क्स इन, इवेल्युएशन स्कीम मिल जाएगा, एक्सटर्नल एंड Internal दोनों ही, और total marks of internal and external दोनों ही क्या है टोटल मार्क्स मिल जाएंगे, बोथ, ठीक है, Internal and external. तो देखिए subject की अगर हम बात करें तो टोटल आपको 4 subject ही यहाँ पर स्टडी करने हैं। तो 6th Semester के स्टूडेंट्स ध्यान देंगे, इस बार फाइनल ईयर है तो एकदम ध्यान देंगे। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपका subject है इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, ए देखिए यहाँ पर आई ई बोलते हैं इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल जो इंजीनियरिंग है, एक मिनट, यहाँ पर देखिए जो आई ई subject है इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, इसमें क्या है आपका, देखिए यहाँ पर जो थ्योरी होगा ये आपका, आ, 20 मार्क्स Internal असेसमेंट की हम बात कर रहे हैं अभी, और प्रैक्टिकल 10 मार्क्स का होगा, 10 मार्क्स का, टोटल 30 मार्क्स हो गए। और देखिए जो Theory Exam होगा वो एक्सटर्नल की बात करें तो 50 मार्क्स का आपका Theory Exam कंडक्ट कराया जाएगा, जो कि 2.5 घंटे का आपको समय मिलेगा, और 20 का प्रैक्टिकल होगा। टोटल इनको देखा जाए तो टोटल 70 मार्क्स हो गए, 70 और 30 आपके 100 मार्क्स हो गए, ठीक है। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर, इसी प्रकार से अगर देखा जाए तो नेक्स्ट जो यहाँ पर subject है देखिए मेट्रोलॉजी एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, इसकी अगर बात करें तो देखिए Internal असेसमेंट 30 मार्क्स का, देखिए एक्सटर्नल जो मार्क्स है वो आपका फिफ्टी मार्क्स का Theory Exam होगा, ट्वेंटी यहाँ पर देखिए ढाई घंटे का समय होगा, बीस का प्रैक्टिकल होगा, Total यहाँ पर हंड्रेड मार्क्स आपके Internal एक्सटर्नल दोनों मिला के हो जाएंगे। नेक्स्ट subject है आपका C N C machine and automation. इसमें भी क्या है आपका देखिए Internal असेसमेंट थर्टी मार्क्स का, और देखिए यहाँ पर जो Theory Exam होगा, जो एक्सटर्नल असेसमेंट है वो आपका फिफ्टी मार्क्स का यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, ढाई घंटे का समय मिलेगा और ट्वेंटी मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल होगा, Total हंड्रेड मार्क्स होगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक जो आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है, देखिए क्या है, यहाँ पर 6 Semester के जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर ध्यान देंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। जो भी क्या है अलग-अलग ब्रांच के लिए अलग-अलग subject आपका कैटेगराइज किया गया है। तो देखिए जो क्या है ऑटोमोबाइल के छात्र हैं वो पढ़ेंगे यहाँ पर देखिए कौन सा subject, ये वाला subject पढ़ेंगे, automobile maintenance servicing and repair वाला subject जो है इसको स्टडी करेंगे, ठीक है। जो क्या है कैड के स्टूडेंट्स हैं वो कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन की स्टडी करेंगे। नेक्स्ट अगर हम देखिए बात करें टूल इंजीनियरिंग, तो जो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं वो टूल इंजीनियरिंग को यहाँ पर पढ़ेंगे और इसका कोई भी Practical Exam नहीं होता है, ठीक है। ओनली और ओनली Theory Exam होता है, ढाई घंटे का इसमें भी समय मिलता है। तो इसको आप लोग देख लीजिए। ट्वेंटी यहाँ पर Total अगर हम बात करें बीस का यहाँ पर Internal असेसमेंट है तो आपका ट्वेंटी यहाँ पर हो गया आपका सेवेंटी मार्क्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट जो आर ए सी के स्टूडेंट्स होंगे refrigeration plant erection and servicing पढ़ेंगे, ठीक है। और जो यहाँ पर मेंटेनेंस के छात्र होंगे, जो मेंटेनेंस के स्टूडेंट्स होंगे वो क्या पढ़ेंगे यहाँ पर देखिए, वो रिपेयर एंड मेंटेनेंस सेकंड को स्टडी करेंगे। और एक यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट और यहाँ पर आ जाता है जो कि केवल और केवल क्या है, ऑल Total आपका प्रैक्टिकली है, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्रोजेक्ट वर्क, प्रोजेक्ट एक टीम वर्क लेकर एकदम प्रोजेक्ट को यहाँ पर क्रिएट किया जाता है, ठीक है, आपके टीम वाइज ये आपका हंड्रेड मार्क्स का होता है। तो यहाँ पर आपको देखने को, और देखिए एस सी जो है स्टूडेंट सेंटर्ड एक्टिविटीज़, ये आपका थर्टी मार्क्स का होता है, ये आप जानते ही, ठीक है। Total यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा फाइव हंड्रेड, और इस तरह से आपको यहाँ पर देख सकते हैं Total, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर आपको देखने को आई होप्स यहाँ पर मिल गया होगा। तो यहाँ से आप पूरा का पूरा ये आप देख सकते हैं। और देखिए इस पूरा का पूरा जितने भी subject हैं आपको वन बाई वन करके आपको इसका सिलेबस मिल जाएगा, टॉपिक्स मिल जाएंगे, चैप्टर्स मिल जाएंगे, सारा कुछ आपको वन बाई वन वीडियो में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो इसी प्रकार से बने रहेंगे और इसको एज अ पीडीएफ हम आपको Telegram चैनल पर प्रोवाइड कर देंगे। जितना भी यहाँ पर मिलेगा Material सारा कुछ Telegram चैनल पर ही एज अ पीडीएफ फॉर्म आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसका जो देखिए टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर लेंगे। तो अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ।